नमस्कार, जोहार, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel student elite पर। और आज हम झारखंड के एक महत्वपूर्ण जनजाति mahli janjati से संबंधित mcq लेकर के आए हैं और उससे जुड़े जो सवाल है यहाँ पर वो आपके सामने स्क्रीन बोर्ड पर दिख रहे हैं। उससे पहले आप यहाँ पर यह जान लीजिए कि mahli janjati jharkhand के किस क्षेत्रों में, किन किन क्षेत्रों में पाई जाती है। ठीक है, चलिए तो आप जानिए, mahli janjati jharkhand के हजारीबाग, कौन सा जगह? हजारीबाग। ठीक है, देखिए हजारीबाग, सिंहभूम, रांची, रांची, लोहरदगा, गुमला, लोहरदगा, गुमला, बोकारो, धनबाद, ये सारे क्षेत्रों में आपको mahli janjati के लोग मिल जाएंगे। बोकारो, धनबाद। ठीक है, mahli janjati के लोग पितृसत्तात्मक होते हैं और द्रविड़ प्रजातीय समूह के हैं। यहां पर सवाल है जनजाति की प्रजाति, तो द्रविड़ प्रजाति समूह की mahli janjati है या पितृसत्तात्मक होती है। किस प्रकार की पितृसत्तात्मक व्यवस्था इसमें पाई जाती है। और mahli janjati की जो रिश्ते नातेदारी होती है वो सारे हिंदू समाज के जैसे ही होती है। चलिए अगले सवाल पर यहां हम चलते हैं। सेशन का जो सवाल है, दूसरा सवाल वह है mahli janjati का संकेंद्रण पाया जाता है। mahli janjati का संकेंद्रण कहां पर पाया जाता है? तो सिंहभूम, हजारीबाग, रांची, ये तीनों जगह पर पाया जाता है, इसलिए इसका राइट जवाब हो जाएगा उपरोक्त सभी। चलिए अगले सवाल पर ले चलते हैं। अगला सवाल है mahli janjati के संदर्भ में निम्न में से कौन सा कथन सत्य है? mahli janjati की नातेदारी व्यवस्था हिंदू समाज के समान है, बिल्कुल सही है। mahli janjati की व्यवस्था पितृसत्तात्मक है। उपरोक्त दोनों ऑप्शन जो दिए गए हैं यहाँ पर वह सही हो जाएंगे। ठीक है, यहाँ पर दोनों ऑप्शन जो दिए गए हैं ठीक है। और टोटल 16 गोत्र पाए जाते हैं इसमें। कितने गोत्र? 16 गोत्र याद रखेंगे। mahli janjati में 16 गोत्र पाए जाते हैं। और रिजले ने इसे 5 उपजातियों में इसे विभाजित किया है। कितने? 5। यहां पर सवाल है mahli janjati में कुल कितने गोत्र पाए जाते हैं? यहां पर क्या इसका जवाब हो जाएगा? 16 गोत्र पाए जाते हैं। और याद रखेंगे रिजले ने mahli janjati को 5 उपजातियों में विभाजित किया है। पहला है बांसफोड़ महली। देखिए क्या है, बांसफोड़ महली। और बांसफोड़ महली जो है ये बांस से, बांस से टोकरी बनाने के कार्य करते हैं। बांस से टोकरी बनाने के कार्य करते हैं mahli janjati, बांसफोड़ महली। ठीक है, और बहुत सारे इसमें महली है। पातर महली, पातर महली जो कृषि कार्य करते हैं। क्या करते हैं? कृषि कार्य करते हैं। पातर महली कृषि कार्य। तांती महली, क्या नाम है? तांती महली। और तांती महली जो है वो आपका मजदूरी व कृषि का नहीं, ये है आपका पालकी ढोने का कार्य करते हैं। क्या करते हैं? पालकी ढोने का कार्य, पालकी ढोने का कार्य करते हैं पातर महली, ठीक, तांती महली, ठीक है। और पातर महली तो यहां बता दिए कृषि कार्य। और इसमें जो आते हैं वह हम आपको बता दे रहे हैं। और इसमें आते हैं सोलंकी महली, सोलंकी महली। रिजले ने इसको पांच जातियों में विभाजित किया है। बांसफोड़ महली जो बांस से टोकरी बनाने का कार्य करते हैं, पातर महली जो कृषि कार्य करते हैं, तांती महली जो पालकी ढोने का कार्य करते हैं, सोलंकी महली जो क्या कार्य करते हैं? मजदूरी व कृषि, मजदूरी और कृषि कार्य करते हैं, ठीक है। और इसमें आता है महली मुंडा। क्या आता है? महली मुंडा, जो पांच रुपया पांच रूप है और यह भी मजदूरी व कृषि कार्य करते हैं, ठीक है। मजदूरी और कृषि, मजदूरी और कृषि कार्य करते हैं। इस प्रकार से पांच उपजातियां हमारी महली जनजाति की झारखंड में पाई जाती है रिजले के अनुसार। चलिए अगले सवाल पर यहां हम चलते हैं। सवाल है रिजले ने महली जनजाति को कितने उपसमूहों में विभाजित किया है? क्या जवाब हो जाएगा? पांच। सवाल है कि निम्न पर विचार करें बांसफोड़ महली, देखिए पांचों यहां पर दिया गया है, मैंने जो आपको लिख के बताया था, बांसफोड़ महली, पातर महली, सुलंकी महली, तांती महली और महली मुंडा, ठीक है, ये पांचों हैं। कहता कि रिजले के अनुसार उपरोक्त में से कौन महली जनजाति की उपजातियां हैं? तो ये पांच पांचों है। यहाँ पर इसका जवाब हो जाएगा उपरोक्त सभी महली जनजाति की उपजातियां हैं। चलिए सारे इंपॉर्टेंट है, आप याद रखेंगे, झारखंड के एग्जाम में आने वाले हैं। पातर महली का कार्य मुख्य पैसा क्या है? पातर महली का, तो पातर महली का मुख्य पैसा कृषि कार्य मैंने आपको बताया था। सबसे पहले आपको मैंने बताया था बांसफोड़ महली का बांस से टोकरी बनाने का कार्य, दूसरा आपको पातर महली कृषि कार्य बताया था, तीसरा आपको तांती महली जो पालकी ढोने का कार्य बताया था। तो यहाँ पर दूसरा नंबर जो पातर महली पूछा था वह है यहाँ पर कृषि कार्य। अगला सवाल है पातर महली का संकेंद्रण है। याद रखेंगे पातर महली मुख्य रूप से तमाड़ क्षेत्र में पाए जाते हैं। किस क्षेत्र में? तमाड़ क्षेत्र में। और बांसफोड़ महली का मुख्य पेशा क्या है? बांस का सामान बनाना, बांस का टोकरी बनाना, ठीक है, यह इसका राइट जवाब हो जाएगा। चलिए अगले सवाल पर आते हैं। सुलंकी महली का मुख्य पेशा तो मजदूरी व कृषि कार्य, कृषि व मजदूरी देखिए यहाँ पर डी नंबर ऑप्शन में दिया है, महली मुंडा का भी यही कार्य है। तांती महली का मुख्य पैसा, तांती महली का मुख्य पैसा पालकी ढोना है, जो ऑप्शन नंबर बी में दिया है, यह इसका राइट जवाब हो जाएगा। अगला सवाल है, महली मुंडा का प्रमुख पैसा क्या है? महली मुंडा जो अंतिम हम रूप में पांचवा रूप में बताए थे, जो यहाँ पर वह क्या कृषि व मजदूरी कार्य करता है, यह इसका राइट जवाब हो जाएगा। सवाल है महली जनजाति जो होता, होता है mahli janjati, उसकी सामाजिक व्यवस्था कैसी है? तो पितृसत्तात्मक है, पितृसत्तात्मक व्यवस्था है ना। चलिए अगले सवाल में महली जनजाति के बारे में कौन सा कथन सत्य है? इसमें टोटमवादी वंशों में इसका विवाह होता है, बिल्कुल सही है। और इसमें बाल विवाह प्रचलित है, बिल्कुल बाल विवाह इसमें प्रचलित है। उपरोक्त दोनों कथन सत्य है, यह इसका राइट जवाब हो जाएगा। सवाल है महली जनजाति को इनमें से किस श्रेणी में वर्गीकृत किया गया है? महली जनजाति को शिल्पकार है ना, शिल्पकार के श्रेणी में वर्गीकृत किया गया है और यह इसका क्या हो जाएगा? राइट जवाब हो जाएगा। चलिए अगले सवाल पर ले चलते हैं। सवाल है निम्न में से कौन महली जनजाति के प्रमुख देवी देवता हैं? तो याद रखेंगे महली जनजाति के प्रमुख देवी देवता, प्रमुख देवी देवता कौन है? सुरजी देवी, ठीक है, सुरजी देवी प्रमुख देवी देवता। और महली जनजाति का प्रमुख पूजा, प्रमुख त्योहार जो होता है, प्रमुख पूजा कौन है? सुरजी देवी पूजा प्रमुख पूजा में आता है, ठीक है, सुरजी देवी पूजा। और कौन पूजा? मनसा पूजा, मनसा पूजा और टुसु पर्व, ये प्रमुख पर्व में महली जनजाति के प्रमुख पर्व त्योहार में आते हैं, ठीक है। ये सारे सवाल है कौन महली जनजाति के प्रमुख देवी देवता हैं? तो सुरजी देवी महली जनजाति के प्रमुख देवी देवता हैं, ठीक है। अगले सवाल पर आते हैं। सवाल है कि इनमें से कौन से महली जनजाति के देवी देवता हैं? तो मनसा देवी और बड़ पहाड़ी भी महली जनजाति के ही देवी देवता, उपरोक्त दोनों इसका राइट जवाब हो जाएगा। महली जनजाति में पुरखों की पूजा, पुरखों की पूजा की जाती है महली जनजाति में, वो गोड़म साकी पूजा कहलाती है। क्या कहलाती है? गोड़म साकी पूजा। देखिए यहां पर दिया होगा गोड़म साकी, ऑप्शन नंबर बी में इसका राइट जवाब दिया है और यह इसका क्या हो जाएगा? राइट जवाब हो जाएगा। चलिए अगले सवाल पर ले चलते हैं आपको। और ये अगला सवाल जो है वह है महली जनजाति में विवाह के समय दिए जाने वाले वधु मूल्य, विवाह के समय जो वधु मूल्य दिया जाता है वह पौन टका कहलाता है। क्या कहलाता है? पौन टका।
और सवाल है कि महली जनजाति में जातीय पंचायत व्यवस्था को किस नाम से? परगनेत के नाम से जातीय पंचायत व्यवस्था को जाना जाता है। और यहाँ पर अंतिम सवाल के रूप में है कि सिल्ली के क्षेत्र में एक विशेष mahli janjati द्वारा इनमें से एक विशेष कौन सी पूजा की जाती है? उल्लूर पूजा की जाती है सिल्ली क्षेत्र में mahli janjati के लोगों के द्वारा। चलिए ठीक है, तो सारे इंपॉर्टेंट सवाल आपको झारखंड के एग्जाम में महत्वपूर्ण रूप से आएंगे और निश्चित रूप से आप सारे सवालों का सही जवाब दे करके और इसका लाभ उठाएंगे वीडियो का। चलिए इसी शुभकामना के साथ बहुत बहुत धन्यवाद, आभार।